नब्बे के दशक के मशहूर संगीतकार कंपोजर shravan rathod का छियासठ साल की उम्र में निधन हो गया है। वो कोरोना से पीड़ित थे और गंभीर हालत में थे। उनके गुजरने की खबर सुनते ही फिल्म इंडस्ट्री में शोक की लहर दौड़ पड़ी है। बॉलीवुड के म्यूजिक कंपोजर्स और सिंगर्स से लेकर सुपरस्टार्स और आम लोग तक दुख जता रहे हैं। उन्होंने अपने करियर में एक से बढ़कर एक संगीत दिए, जिसमें कई हिट फिल्मों के गाने शामिल रहे। नब्बे के दशक में संगीत की दुनिया में सबसे मशहूर nadeem shravan की जोड़ी भला किसको याद नहीं होगी। उस दौर में इनके म्यूजिक की खूब डिमांड थी और nadeem shravan की तूती बोला करती थी। shravan का निधन हो गया है। वे कोरोना से संक्रमित होने के बाद मुंबई के एक अस्पताल में भर्ती थे। shravan rathod एक ज़माने में nadeem saifi के साथ मिलकर बेहतरीन धुनें बनाया करते थे। इस जोड़ी को ऑडियंस भी उतना ही पसंद करती थी। दोनों ने संगीत की दुनिया में बेहतरीन मुकाम हासिल किया था। नदीम और shravan की पहली मुलाकात एक पार्टी में हुई थी। दोनों ने भोजपुरी फिल्म दंगल से करियर की शुरुआत की थी। उन्नीस सौ अस्सी में nadeem shravan को बॉलीवुड की फिल्मों में भी काम मिलने लगा था, लेकिन उन्हें अभी तक वो कामयाबी नहीं मिली थी जिसका इंतज़ार वो कर रहे थे। दस साल तक कई छोटी बड़ी फिल्मों में nadeem shravan ने काम किया, लेकिन इसके बाद आया नब्बे का दौर। इस साल रिलीज़ हुई फिल्म आशिकी ने दोनों को रातों रात स्टार बना दिया। अच्छे गानों की वजह से फिल्म बहुत बड़ी हिट साबित हुई। आशिकी की एल्बम की बीस मिलियन यूनिट्स की बिक्री हुई थी। इसकी वजह से बॉलीवुड की all time best selling album बनी थी। इसके बाद इस जोड़ी ने कई और फिल्मों में अपने संगीत से लोगों का दिल जीता। साजन, दिल है कि मानता नहीं, सड़क, सैनिक, दिलवाले, राजा हिंदुस्तानी और फूल और कांटे जैसी फिल्मों के गाने आज भी लोग बड़े प्यार से सुनते हैं। वैसे तो nadeem shravan की जोड़ी हर तरह के गानों को संगीत देती थी, लेकिन इनकी खासियत मेलोडी सॉन्ग्स थे। गीतकार समीर, संगीतकार nadeem shravan और कुमार सानू की तिकड़ी काफ़ी मशहूर हुआ करती थी। ये तीनों ही जब किसी एल्बम के साथ जुड़ जाते थे तो वो सुपरहिट साबित हो जाता था। वहीं गुलशन कुमार की हत्या के कुछ साल बाद दो हज़ार पाँच में इस जोड़ी ने अलग होने का फैसला किया। इसके बाद shravan अपने बेटों के म्यूजिक पर ध्यान देने लगे। वहीं नदीम ने दुबई में बैग और परफ्यूम की कंपनी खोली। एक इंटरव्यू के दौरान नदीम ने बताया था कि उनके और shravan के बीच कोई लड़ाई नहीं थी।